दोस्तों, आज हम कुछ अलग और घर में रखे सामान से झटपट बनने वाले नए नाश्ते की रेसिपी लेकर आए हैं। इस नाश्ते को बनाने में गेहूं का आटा और सूजी का इस्तेमाल किया गया है। ये नाश्ता खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और अमेजिंग होता है। तो चलिए जानते हैं atte ka nashta बनाने की रेसिपी क्या है। तो hello friends, welcome to my kitchen. और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड वाली घंटी भी ज़रूर दबा दें ताकि आपके लिए ऐसी और मज़ेदार रेसिपी लेकर आते रहेंगे और आपको हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाया करेगा। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें और वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चले दोस्तों, देरी किस बात की, बना लेते हैं इस नाश्ते को। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सर बाउल लेंगे और इसमें डालिए 100 ग्राम गेहूं का आटा, 100 ग्राम सूजी और दोनों को अच्छी तरीके से छान लीजिए। अब इसमें डालिए 5 ग्राम कोकोनट पाउडर और आधा नींबू का जूस। अब इसमें आधा गिलास पानी डालकर इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करें। अगर आपसे मिक्सर से इसमें अच्छे से मिक्स नहीं होता है तो आप इसे हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं। ये मिक्स हो गया है। अब इसके ऊपर प्लेट से ढककर इसे अच्छे से कवर कर देंगे, 5 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। तब तक हम यहाँ पर कुछ मसाले पीस लेते हैं। अब एक मिक्सर जार लीजिए, इसमें डालिए एक प्याज कट करके, 3 हरी मिर्ची और 5 लहसुन की कलियाँ। इसी के साथ में आधी चम्मच जीरा, आधी चम्मच सौंफ के दाने डालेंगे। और अब यहाँ पर बादाम, 5 बादाम है, 5 काजू, मैंने इन सबको एक साथ में डाला है। इसी के साथ में हम यहाँ पर डाल देंगे 1 इंच का अदरक का टुकड़ा, बारीक कट करके डाल देंगे, पीसने में आसानी हो जाएगी। इसी के साथ में यहाँ डालेंगे 1 चुटकी हींग। आप चाहे तो पेस्ट में भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं मिक्सी जार में डालकर इसको साथ में पीस लूँगी। बिना कुछ डाले इसे साबुता ऐसे ही बिना पानी के, बिना दूध के, बिना दही के दरदरा सा पीस कर मैंने इसको बारीक कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से इसे दरदरा सा पीसना है, ज़्यादा बारीक फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। अब आटा और सूजी का मिश्रण देखिए, 5 मिनट हो चुकी है, ये अच्छे से यहाँ मिक्स हो गया है। ये देखिए, खूब अच्छे सेट हो रहा है। इसमें मैंने थोड़ा सा और अच्छे से मसल दिया है, चला दिया है। इसमें ही डाल देंगे पिसा हुआ सारे मसाले जो मैंने प्याज का मिश्रण बनाया है, इसके अंदर डाल देंगे। अब इसमें आधी चम्मच मिर्ची लाल पाउडर डालें। आप यहाँ कुटी हुई मिर्ची चिली भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर और चौथाई चम्मच काला नमक, स्वाद अनुसार सादा नमक खाने वाला। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने पालक लिया है, पालक को बारीक कर करके डाल दिया है। आप चाहे यहाँ पर हरा धनिया भी ले सकते हैं, लेकिन आज मेरे पास हरा धनिया नहीं है तो इसलिए मैंने इसमें पालक डाल दिया। अच्छे से इसे खूब मिक्स कर देंगे।
एक बार हाथों से मिक्स कर दिया, इसमें डालेंगे पानी। थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक गिलास पानी लिया है और इसे मिक्सर के मदद से इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स करें। थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहेंगे और इसे मिक्स करते रहेंगे। मिक्सर से चलाते हुए अच्छे से इसे मिक्स कर लिया। यहाँ पर एक गिलास पानी यूज़ किया है। अब यहाँ पर डालेंगे लस्सी यानी चाय। आप चाहे यहाँ पर फिटा हुआ दही भी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने आधा गिलास डाला है और इसको अच्छे से और मिक्स कर देंगे। अब एक केक टिन लेंगे और इसी ऑयल से ग्रीस करके और ऊपर से बटर पेपर फैला दीजिए और इसी के अंदर अब जितना भी हमारा मिश्रण है उसको केक टिन में डालिए और चम्मच की मदद से एक जैसा बराबर से फैला दीजिए और थोड़ा सा इसको हम यहाँ पर हाथों से पकड़कर इस तरह से टिप कीजिए ताकि अच्छे से बहुत ही आसानी से ये अच्छा तरीके से चारों तरफ को सेट हो जाए। अब पाँच ग्राम सफ़ेद तिल ले लीजिए और इसके ऊपर इस तरह से बिखेर दीजिए। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, खाने में टेस्टी लगता है, देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी लगता है। और अब ऊपर से इसमें डालेंगे बारीक कट हुआ पालक का पत्ता। इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आएगा। आप चाहे यहाँ हरा धनिया डाल सकते हैं। अब यहाँ देखिए, मैंने एक भगोने को पहले ही गैस पे रख कर इसमें डेढ़ गिलास पानी डालकर इसको मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। इसके अंदर एक स्टैंड लगा दिया है और अब मिश्रण का जो भरा हुआ केक टीन है उसको भी इसके अंदर रख देंगे और अब ऊपर से इसे एक ढक्कन से कवर कर देंगे। अब गैस को यहाँ मीडियम करेंगे और 15 मिनट के लिए इसे स्टीम कर लेंगे। यहाँ पूरी 15 मिनट हो चुकी है। ये देखिए, ये यहाँ बहुत ही अच्छे से स्टीम हो चुका है। गैस को बंद कर देंगे। आप इसमें कोई सलाई या चाकू डालकर देख सकते हैं, ये पककर तैयार हो चुका है। अब केक टीन को पकड़कर इसे बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों ध्यान रहे हाथ ना जले, लेकिन ये स्टील का है तो कम तपता है ये, इसलिए इसे मैं हाथ से निकाल रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ किसी चीज़ से पकड़ के निकाल सकते हैं। तो अब इसे यहाँ पर ठंडा होने देंगे। ठंडा मैंने इसको यहाँ पर कर लिया है 10 मिनट के लिए पंखे के नीचे। अब इसे चाकू की मदद से बराबर साइड से हटा लेंगे। और अब यहाँ पर एक यहाँ थाली रखेंगे और इसे पलट लेंगे। बहुत ही आसानी से पलटा जाता है ये। ऊपर से तली को थोड़ा थपक देंगे हाथों से और केक टीन को हटा देंगे। अब जो बटर पेपर इस पे लगा है इसे भी हटा देंगे। अब जब हल्का ठंडा हो जाए तो इसके यहाँ कट कर लीजिए। कट करना इसके बहुत आसान है, बहुत ही आसानी से इसके कट हो जाते हैं। पहले इसे लंबे आकार में काट ले और फिर इसे बर्फी के आकार में काट ले। आप अपनी पसंद से किसी भी आकार से इसके पीस बना सकते हैं, छोटे, लंबे, मोटे, जैसे भी आपको अच्छे लगे वैसे।
कट करने के बाद अब एक एक पीसेस को उठाएँगे और एक प्लेट में अलग अलग फैला देंगे। इसमें थोड़ी हवा लग जाएगी और आप उसमें चिपकेगा भी नहीं। अब यहाँ एक कढ़ाई लीजिए, उसमें तेल डाल दीजिए, गैस को यहाँ नॉर्मल कर दीजिए, यानी एकदम मीडियम। मैंने तेल को पहले ही गर्म करके रखा है, इसमें हीट अच्छी आ चुकी है। गैस को मीडियम कर देंगे और एक एक पीसेस को उठाकर कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। इतना पीसेस इसके अंदर डालें जितने इसके अंदर कढ़ाई में आ जाए। और अब मीडियम गैस पर इसे अलट पलट करते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अंदर से एकदम नरम और बाहर से कुरकुरा टेस्टी बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, इसे अलट पलट करते रहेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे, यानी फ्राई कर लेंगे। अब देखिए, ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो अब इसे हम यहाँ एक छन्नी में निकाल लेंगे। जो इसका एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई के अंदर ही वापस चला जाएगा। अब एक ट्रे में बटर पेपर फैला दीजिए और बटर पेपर के ऊपर सारा कुरकुरा नाश्ता डाल दीजिए। जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी बटर पेपर पे सूख लेगा और नाश्ता हमारा कुरकुरा बरकरार काफ़ी टाइम तक रहेगा। अब हमने दो बार में सारा नाश्ते को फ्राई कर लिया है, ये देखिए। अब इसका लुक देखिए दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा, अंदर से एकदम सॉफ्ट। इसे छोटे बड़े बच्चे खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। अब इसे टमाटो केचप या फिर दही के साथ सर्व कर सकते हैं। हरी चटनी खटाई के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं। जैसा आपको पसंद हो वैसे सर्व करिए। गर्मा गर्म नाश्ता बनकर है तैयार, बहुत ही ज़्यादा गजब का और टेस्टी। ये देखिए इसका लुक, अंदर से एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम कुरकुरा। तो आई होप दोस्तों आपको मेरी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो यकीन से कह सकती हूँ कि आप इसे ट्राई ज़रूर करेंगे। मेरे तरीके से एक बार बनाकर तो देखिए, फिर मुझे कमेंट करके बताइए कैसी लगी रेसिपी। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले को नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।